हलो दोस्तो स्वागत है आपका अमारे इस यूटूब चैनल में जिसका नाम है डिजाइन कंसेप्स एंड ट्रिक्स तो बेसेकली आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लासिफिकेशन आफ सैंड जिहां क्लासिफिकेशन आफ सैंड on the basis of the grain size ठीक है तो चलिए टीक है क्लासिफिकेशन ओ सबसे फिर्स टाइप है देख्सिंग क्लासिफिकेशस अप स्वीडिन सेंड पर 투फ是 plastering jobs, okay, used for plastering jobs, next type coarse grain sand, okay, the sand which is passing through a screen with a clear opening of 3.175 mm sieve is known as the coarse grain sand, okay, and it is generally used for the masonry works, next type is gravelly grain sand, okay, the sand passing through a screen with a clear opening of 7.62 mm is known as gravelly grain sand, ठीके, अब use कहा करते हैं, वो देखते हैं, it is generally used for the concrete operation, concrete work, ठीके, तो आज के इस वीडियो में बस यही पार्ट हम देखने वाले थे, अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक किजिए, और अगर आपके कोई issues है, या फिर कोई suggested topic है, जिसके उपर में वीडियो बनाओ, तो वो आप मुझे comment करके बता सकते हैं, ठीके, और एक चीज, wish you a very happy holy, यह holy आपके जिवन में रंग भर दे, ठीके, बाइ, रए यह है, और लाइ, बाइ, जिसले को जिवन में रेख, यह दो झाए, जिसले को लाइ, यह को जाए, चीज, पाई!